नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब यहाँ पे हम फिर से दूरी समय ग्राफ से ही आधारित, ग्राफ से ही संबंधित एक प्रश्न को हल करने वाले हैं, परंतु यहाँ पे हमें दूरी समय सारणी का अध्ययन करना है और उसके बाद इन प्रश्नों का उत्तर देना है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि हमसे पहला भाग प्रश्न का क्या कह रहा है। यहाँ पे हमसे कहा गया है एक ग्राफ पेपर का प्रयोग करके दूरी समय आलेख निरूपित कीजिए। तो यानी कि हमें इस सारणी को एक आलेख के रूप में यहाँ पे निरूपित करना है। तो यहाँ पे क्योंकि दूरी और समय के ग्राफ की बात की गई है तो एक वाई अक्ष बना लेते हैं और साथ ही हम एक एक्स अक्ष भी बना लेते हैं। और जैसा कि हमें पता है कि वाई अक्ष पे हम क्या लेंगे, दूरी, और एक्स अक्ष पे हम लेंगे समय। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि एक्स अक्ष पे हम क्या यहाँ पे निरूपित कर रहे हैं, हम निरूपित कर रहे हैं समय, और जो मात्रक है समय का वो है, देखिए पांच पांच मिनट की दूरी पर है, इसलिए हम यहाँ पे मिनट लिख लेते हैं। इसके बाद आपसे अगर मैं कहूँ कि दूरी हम वाई अक्ष पे निरूपित करेंगे तो दूरी का जो मात्रक है वो आप देख सकते हैं कि किलोमीटर है। अब हमें एक ऐसी स्केल, एक ऐसा मापन लेना होगा जिससे कि ये सारे के सारे जो हमें यहाँ पे राशियां दी गई हैं, जो परिमाण दिए गए हैं, वो इस ग्राफ पेपर पे सही से आ जाएं। तो दस पाँच के बाद दस पच्चीस, चालीस, पचास, ग्यारह, ग्यारह दस, ग्यारह पच्चीस, ग्यारह चालीस, तो दस पाँच से लेके ग्यारह चालीस तक की जो समय की अंतराल है वो हमें यहाँ पे दिखाना है। तो हम सबसे पहले यहाँ पे दिखा देते हैं कि ये जो है वो 10 बजे निरूपित कर रहा है। और या फिर आप अगर इसको शून्य से ही निरूपित करें तो यहाँ पे हम एक इस तरीके से किंक इसे बोलते हैं, दिखा देते हैं कि हम कुछ जो यहाँ पे मान हैं उनको नहीं दिखा करके सीधे दिखाएँगे कोई मान। तो ज़ीरो के बाद में मान लेते हैं कि ये दस है। फिर क्योंकि हमें ग्यारह चालीस तक जाना है तो अगर देखिए दस पाँच लेंगे, दस दस लेंगे, दस पंद्रह तो ये तो फिर संभव नहीं है। तो ऐसा करते हैं कि दस बजे के बाद ले लेते हैं दस पंद्रह, फिर दस पंद्रह के बाद ले लेते हैं दस तीस दस तीस के बाद ले लेते हैं हम दस पैतालीस दस पैतालीस के बाद हम ले लेते हैं ग्यारह ग्यारह के बाद हम ले लेते हैं ग्यारह पंद्रह ग्यारह पंद्रह के बाद हम लोग ले लेते हैं ग्यारह तीस ग्यारह तीस के बाद हम लोग ले लेते हैं ग्यारह पैतालीस। तो इस प्रकार से हमारे पास जो भी सारे मान दिए गए हैं वो यहाँ पे इतनी दूरी में आ जाएँगे। अब बात करते हैं दूरी की। तो दूरी को शून्य से लेकर के हमें बयालीस तक यहाँ पे निरूपित करना है। तो अगर हम यहाँ पे चार चार का अंतर लें या पाँच पाँच का अंतर ले लेते हैं, चलिए तो हमारे पास क्या आ जाएगा? शून्य के बाद पाँच के बाद दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस और चालीस। तो इस प्रकार से हम चालीस और यहाँ पे पैंतालीस लिख देते हैं। इस प्रकार से हमारे पास जो न्यूनतम दूरी थी और जो अधिकतम दूरी है वो दोनों ही मान इतने में आ जाएँगे। अब हमें यहाँ पे ग्राफ बनाना है तो चलिए आइए ग्राफ बना लें। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि 10 पाँच पे हमें बताया गया है कि ये शून्य किलोमीटर पर है। तो अगर हम 10 पाँच देखें तो वो लगभग लगभग एक तिहाई हिस्सा हो जाएगा, शून्य किलोमीटर पर है। दस पच्चीस पर पाँच किलोमीटर तो दस पच्चीस पर हमारे पास आ गया पाँच किलोमीटर। दस चालीस तो दस चालीस कहाँ पे हो जाएगा? अगर हम दस पैंतालीस के थोड़ा सा पहले देखें तो दस चालीस और यहाँ पे आ जाएगा ये बारह किलोमीटर। और इसके बाद दस पचास तो दस पचास जो है वो हमें मिल जाएगा बाईस किलोमीटर बाईस किलोमीटर। और इसके बाद ग्यारह बजे हमें मिलेगा 26 किलोमीटर तो 26 आप देख सकते हैं कि 25 के थोड़ा सा ऊपर लगभग यहाँ पे हमें मिल जाएगा। इसके बाद 28 किलोमीटर हमको मिल रहा है कितने बजे? ग्यारह बज के दस मिनट पर ही हमको मिल रहा है। तो ग्यारह बज के दस मिनट जो है वो लगभग लगभग यहाँ पे होगा और 28 किलोमीटर का मतलब यहाँ पे। इसके बाद 11:25 यानी जो 11:30 के थोड़ा पहले हुआ वो होगा 38 किलोमीटर यहाँ यानी कि यहाँ पे। और इसके बाद 11:40 यानी कि जब हम ग्यारह तीस और ग्यारह पैंतालीस के बीच में देखेंगे और थोड़ा सा ग्यारह पैंतालीस के पास देखेंगे तो ग्यारह चालीस मिल जाएगा, जो कि हमें बयालीस किलोमीटर बता रहा है। अब देखिए, हमने ग्राफ तो इतना बड़ा सा लिया था, पर चूँकि हमारा काम इतने छोटे से ही ग्राफ के हिस्से में हो गया तो आइए इसको ही सिर्फ देख लें एक बार। तो हमारे पास एक सही ग्राफ इस तरीके का आ गया। अब देखिए क्या कह रहे हैं कि दूरी समय आलेख निरूपित कीजिए। तो अगर हम मुक्त हस्त रेखा से इन सारे ही बिंदुओं को जोड़ दें तो देखिए यहाँ पे इसको जोड़ा, इसको, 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 तो यहाँ पे हमारे पास एक आलेख आ गया जो कि इस दी गई सारणी के जो भी हमें मान दिए गए थे दूरी और समय के, उसके अनुसार हमने बनाया। अब पूछ रहे हैं कि किस क्षण गाड़ी की चाल सबसे तेज है, यानी कि कौन से समय अंतराल पे जो गाड़ी है इसकी चाल सबसे तेज है, यानी कि चाल की बात की गई है तो चाल से आपको पता है कि हमें क्या देखना है, हमें दिए गए निरूपण का दिए गए ढलान देखनी है, इस निरूपण की ढलान देखनी है। तो ढलान सबसे ज्यादा कहाँ पे है, जहाँ पे समय सबसे कम हो और डिस्टेंस सबसे ज्यादा हो। तो आप देख सकते हैं कि ऐसा हमें इस ग्राफ को देख के दो क्षण पे लग रहा है, एक तो ये वाला समय अंतराल और दूसरा ये वाला समय अंतराल जब दूरी बहुत ज्यादा है और समय बहुत कम है। तो अगर हम देखें तो यहाँ पे ग्यारह बजकर चालीस मिनट, सॉरी दस बजकर चालीस मिनट, दस बजकर चालीस मिनट और दस बजकर पचास मिनट के बीच में जो दूरी तय की गई वो दस किलोमीटर की है, और यानी कि दस मिनट में दस किलोमीटर यानी कि एक किलोमीटर प्रति मिनट की चाल आ रही है। और अगर हम इस वाले अंतराल की बात करें तो आप देखते हैं कि पंद्रह मिनट में दस किलोमीटर तय किया गया है, यानी कि वो अंतराल जो है वो इतना तेज नहीं है जितना कि ये अंतराल है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा कि कौन से क्षण में, यानी कि कौन से समय अंतराल में हमारे पास ये सबसे तेज चल रही है, तो वो है दस बज के चालीस मिनट से लेकर के दस बज के पचास मिनट के समय अंतराल में जो ये गाड़ी है वो सबसे तेज चल रही है। इस गाड़ी की औसत चाल परिकलित कीजिए। तो औसत चाल के लिए आप क्या करते हैं बताइए, अगर हमें औसत चाल निकालनी है तो हम क्या करेंगे, कुल दूरी बटा कुल समय। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि सी भाग के लिए औसत चाल औसत चाल ये किसके बराबर होगी? कुल दूरी यानी कि 42 किलोमीटर बटे कुल समय। तो 40 मिनट इधर और 55 मिनट उधर तो 40 और 55 को अगर हम जोड़ेंगे तो पंचानवे मिनट हमारे पास आ जाएगा। तो 42 बटे पंचानवे किलोमीटर प्रति मिनट हो गई है इस गाड़ी की औसत चाल। और डी भाग में क्या पूछा गया है? 11:25 और 11:40 के बीच चाल की गणना कीजिए। तो 11:25 यानी कि यहाँ पे और 11:40 के बीच की चाल, इतनी दूरी या इतने समय अंतराल के बीच की चाल, तो दूरी तय की गई है चार किलोमीटर और समय लगा है पंद्रह मिनट, तो चार बटे पंद्रह किलोमीटर प्रति मिनट हमारे पास आ जाएगी दूरी बटे चाल यानी दूरी बटे समय यानी कि चाल। तो ये उत्तर हो गया डी भाग का। इस पूरे सफर में किस एक समय अंतराल पर कार की चाल घट के 12 किलोमीटर प्रति घंटा हो गई? कितनी दूरी तय करने के बाद ऐसा हुआ? अब हमसे ये पूछ रहे हैं कि 12 किलोमीटर प्रति घंटा कौन से अंतराल में इसकी जो गति है वो हो गई। अब देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं कि 5 किलोमीटर प्रति 20 मिनट में हुई, तो अगर आप घंटे के अनुसार निकालेंगे तो बढ़ जाएगी। आपसे पूछ रहे हैं कि घट करके 12 किलोमीटर प्रति घंटा हो गई। तो अगर आप यहाँ पे देखें कि जो गति है वो इस वाले समय अंतराल में, जो कि हमारे पास ये समय अंतराल है, तो ये समय अंतराल कितनी दूर का है? ये समय अंतराल बस 10 मिनट का है। और इस 10 मिनट में आप अगर दूरी देखें तो हमारे पास कितनी आ रही है, तो इस समय अंतराल में जो कि 10 मिनट हमने यहाँ पे देखा उसमें बस दूरी आ रही है 4 किलोमीटर की, मतलब 26 किलोमीटर हम पहुंचे हैं 22 किलोमीटर से। तो यहाँ पे आप अगर चाल देखिए तो कितनी हो जाएगी, 4 किलोमीटर प्रति 10 मिनट। और अगर हम 10 मिनट को घंटे में बदलना चाहें तो हमें 6 6 से यहाँ पे गुणा करना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा 24 किलोमीटर प्रति घंटा। मगर प्रश्न में क्या पूछ रहे हैं कि जो गति है वो घट करके 12 किलोमीटर प्रति घंटा आ जाए। तो आइए एक बार और इस वाले जो अंतराल में उसमें अध्ययन करें। मतलब कि हम यहाँ पे देख रहे हैं 11 बजे से ग्यारह बज के दस मिनट तक। तो अगर आप इस पूरी ही समय अंतराल में दूरी देखें तो कुल दूरी है दो किलोमीटर प्रति दस मिनट। और अगर इसको घंटे में बदलना है तो छः छः से गुणा और भाग कर लें तो ये आ गया बारह किलोमीटर प्रति साठ मिनट, यानी कि बारह किलोमीटर प्रति घंटा। तो ई भाग का उत्तर हो गया ये वाला, जहां पे इस गाड़ी की जो औसत चाल है, या फिर मैं कहूं कि इस गाड़ी की जो चाल है वो घट करके 12 किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। और आप देख रहे हैं कि घट रही है। हमने इससे पहले जो यहाँ पे परिकलना की इसमें 24 किलोमीटर प्रति घंटा थी और घट करके 12 किलोमीटर प्रति घंटा हो गई। तो इस प्रकार से आप देखते हैं कि एक सरल सा हमारे पास जो आलेखीय निरूपण है वो हमारे कितने सारे प्रश्नों का हल कर देता है।